परिवार को भी जानकारी देती हूं लेकिन मैं अपनी बात से उनको सहमत कर ले जाती हूं। मैं एक साल में लगभग नव लोगों को नजबंदी करवा चुकी हूं। और अभी जल्दी में एक लोगों को करवाई हूं। टोटल दस लोगों का हो गया है। मैं बच्चे को स्वास्त के बारे में भी बात करती हूं। क्योंकि जैसे हमको आंतरा इंजएक्शन लगवाना है। तो वो बिना अपने सास के या हस्वेंड के परमिशन के नहीं निकल पाती है। तो मुझे उनको भी मोटिवेट करना पड़ता है। जैसे कंडोम हुआ, EGC पील है और ये चाया टेबलेट है आया है अंतरा है नस्वंदी के बारे में पुरुष नस्वंदी के बारे में ये सब चर्चा करती हूँ मैं 1278 जनसंख्या पे काम करती हूँ लगभग सब घरों में पहच गई हूँ लोगों को भी अपने माध्यम से समझाती हूँ देखिए मेरे तीन बच्चे हैं एक समझ लीजिए एक के साथ मुझे एक फिरी मिल गई है एक लड़का था एक लड़की थी तो मुझे जानकारी नहीं थी मतलब दूसरी फिल लड़की हो गई तो मैं मालायन यूज करने लगी तब से मतलब मेरे बच्चे नहीं हुए और लोगों को भी अपना उधारन देकर प्रेरीद करती हूँ कि जिसे सुई कोनो आवत हो तो सुई मतलब हमें लगवादे कि हमारे तेन बच्चे हो गएं काफी हो गएं तो हमें बच्चे अब ना चाहिए मेरो से तब बोली की मतलब है अभी तुमारे कितने बच्चे मैं बोली कि एक लड़की है तो अभी तब बोली की मतलब अब क्या करना चाहते पलवार बढ़ाना चाहती है तो बोली कि मैं बोली कि नहीं बढ़ाना चाहती तो बोली कि अपरेशन करवा लो तो मैं अपरेशन के लिए हम करें ठीक है चाहते हैं तो वे सीसी मालग आई सीडियर लगवा दिये जब मैंने अनपर्म जी से बात किये तो ताक हमारे पतनी को जाता प्रेशन आपड़े किसी परकार की दोईयां ना खाना पड़े उन्होंने कंडूं के बारे में बिसे परकार के में जानकारी जिसे हम बच्चों में अंतराल रख सके हमारे गाउं में आसा बहु के रूप में अनपर्म सिंग वाइफ आइफ संजे सिंग बहुत अच्छा काम कर रही हैं पिछले कई बरसों से इनका योगदान इस गाउं के लिए सराहनिय रहा है ये नियोजन पे लोगों को जागरू आए हैं उसको जो है गाउं और छेत में बराबर फैलाती रहती हैं मौके पर गाउं के लोग काफी इनसे लाभानवित हैं